इधर लगनों के बाद दिल्ली सभा कारियाले पर भी ताला लग चुका है बताने की कारियाले के मैंगेट पर ताला लगा है पूरे दफ्तर में कोई भी मौजूद नहीं है कारियाले के भीतर बतौर अध्यक्ष मलायम सिंग की नेमपलेट जो है वो लगी हुई है परिवार की कले की वज़े से समाजवादी पार्टी के राष्टी कारियाले में ताला लग गया है बड़ी मुश्किल से समाचाः प्लस की टीम अंदर पहुँच पाई है क्योंकि अंदर कोई भी ऐसा विकते नहीं यह जो ताला खोले रॉखायब जो गेट है मुलाइमसिंग यदर का वहां ताल लगा हुआ है तमाम गेटों पे ताल लगा vidéos है लेकिन आप देख सकते हैं कर रास्टी कारेले में अभी भी मुलाइम सिंग यादव बतौर रास्टिय अध्ष के दिखाई दे रहे हैं हिंदी में भी उर्दू में भी तो समाचार प्लस के दर्शकों के लिए हम बेहत जोखिम लेकर आपे पहुंचे हैं कि जो यहां पर लोग हैं वो नहीं चाहते कि कैमरा यहां पर आए जब तक मामला सुलट जाए तब तक पूरे दफ्तर को सीज किया गया है ताला लगाया गया है और यहां पर आप देख सकते हैं राम गोपाल यादव की भी नेम प्लेट यहां पर मौझूद है यह वो इलाका है जहां से राम गोपाल यादव मीडिया से मुखातिव होते थे प्रेस कॉंफरेंस की जाती थी यानि अभी अगर तस्वीरों की बात की जाए तो एक तरीके से कॉर्ण आफ किया हुआ है सील लगा रखी है तल लगा रखा है लेकिन यहां पर राष्टिय अध्यश्च के तारपे मुलाहिम सिंग यादव की तस्वीर मुलाहिम सिंग यादव की नेम प्लेट अभी भी केंद्री कारेले में नजर आती है अगर बाहर का नजर आपको दिखाना चाहे तो बाहर जितने भी बोड लगाए गए है उन सभी बोडों में शिपाल यादव की तस्वीर गायब है तो यहाँ पर आप मुख्यमंत्री को देख सकते है प्रोफेसर आमकौबाल यादव को देख सकते है और यहाँ पर मुलायम सिंग यादव को दे सकते हैं लेकिन शिपाल यादव की तस्वीर गायव है मीडिया की गाड़ियों को आने की इजाज़त नहीं दी गई है और पूरा और यहाँ पर हमने देखा कि किस तरीके से मुलायम सिंग यादव की जो नेम प्लेट है वो मौजूद है और पूरा आप ये केंदरी कारयाले देख सकते हैं जिस सूबे के अंदर की पार्टी सत्तारूर हो जिसमें टिकट को लेकर अभी घमासान मचा हो वहाँ पर ना कोई मीडिया करमी ना कोई चौकीदार ना कोई कारे करता तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से समसान सा सनाटा केंदरी कारयाले में नजर आ रहा है लेकिन केंदरी कारयाले के अंदर रास्टी अध्यश की नेम प्लेट में अभी भी मुलायम सिंग यादव का नाम चस प्राप्लस